जहां पे मेरा पैकेज 35 लाख के आसपास जा चुका था, तब मैंने डिसाइड कर लिया कि मैं मेरे जॉब को रिजाइन करके directselling इंडस्ट्री को एज अ करियर चूज करता हूं। अगर हमको सीढ़ियों को अगर ऊपर चढ़ना है तो नीचे की सीढ़ी को छोड़ के हमको ऊपर जाना पड़ेगा। और मुझे अभी भी लगता है directselling इंडस्ट्री की इंडिया में जस्ट ये शुरुआत है दोस्तों। हेलो दोस्तों, मेरा नाम Tanaji Autade, बाय प्रोफेशन मैं Mechanical Engineer हूँ। बाद में मैंने एमबीए किया और कुछ अलग-अलग कॉर्पोरेट्स के साथ मैं काम कर रहा हूँ। तो आज मैं आपके साथ मेरी स्टोरी शेयर करने वाला हूँ। तो हर एक की खुद की स्टोरी है, आपकी भी स्टोरी है, इस स्टेज की भी स्टोरी है, अलग-अलग लोगों की अलग-अलग स्टोरी है। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि मेरी स्टोरी बहुत इंस्पिरेशनल है, बट ये मेरी जर्नी जो है वो इंस्पिरेशन की तरफ जा रही है। तो मैं शुरुआत करता हूँ मेरे जन्म से। तो मेरा जन्म दोस्तों एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली में हुआ, एक ऐसे गांव में हुआ जहाँ पे बिजली नहीं था, जहाँ पे बस नहीं आती थी, ऐसे छोटे से गांव में मेरा जन्म हुआ, वो भी, अ, फार्मर के फैमिली में। तो मेरे मम्मी पापा दोनों फार्मिंग करते थे और हम घर में चार बच्चे थे, मेरे तीन सिस्टर और मैं, हम पल बढ़ रहे थे। तो इसी दौरान जब हम पढ़ रहे थे और जब हम मम्मी पापा को देखते थे कि वो खेती में काम कर रहे हैं, स्ट्रगल था, फाइनेंशियल स्ट्रगल था, तो हम, मुझे एक ही चीज़ समझ में आ रही थी, अगर मुझे इस चीज़ को, ये सिचुएशन को अगर बदलना है तो मुझे अच्छा पढ़ना पड़ेगा। और दोस्तों लकीली मैं ब्राइट स्टूडेंट था तो अच्छे पढ़ते गया। उसके बाद टेंथ में अच्छे मार्क्स आए, ट्वेल्थ में अच्छे मार्क्स आए, तो मैंने खुद का डिसीजन लिया कि मुझे इंजीनियरिंग करना है। तो मैंने मैकेनिकल ब्रांच चूज किया। वो जब मैं इंजीनियरिंग करने का डिसीजन था, मैं एट स्टैंडर्ड में था, तब मेरे लाइफ में एक टर्निंग पॉइंट आया था कि हमारे, अ, स्कूल में एक ऐसा स्टूडेंट जो हमारे सीनियर थे वो आए थे, वो बोल रहे थे कि मैं इंजीनियर बना और मैं मेरा लाइफ स्टेबल कर चुका हूँ। वो एक सेंटेंस मुझे याद आता है अभी भी कि उन्होंने बोला था कि मैं इंजीनियर बना हूं और मैं मेरी लाइफ को स्टेबल बना चुका हूं। तो ये सेंटेंस मुझे बहुत इंस्पायर करके गया और वो इंस्पिरेशन के साथ मैंने डिसाइड कर लिया था कि मुझे इंजीनियरिंग ही करनी है। तो ट्वेल्थ के बाद फाइनेंशियल स्ट्रगल तो था ही, बट डिसीजन वही था कि मुझे इंजीनियरिंग करना है। और मैं खुद को बहुत लकी मानता हूं कि मेरे मम्मी पापा ने इस डिसीजन को मुझे सपोर्ट किया। उसके बाद जब इंजीनियरिंग कर रहा था तो एक ही चीज दिमाग में थी कि मुझे अच्छा पढ़ना है, अच्छी नौकरी पानी, तभी मैं मेरे फैमिली को एक अच्छी लाइफ दे सकता हूं। तो इंजीनियरिंग जब कर रहा था तो अच्छे मार्क्स आ रहे थे, तो मैं खुश था, मोटिवेट था कि मुझे अच्छा कुछ करना है। और लकीली जब मैं पास आउट हुआ तब मेरे हाथ में एक अच्छा जॉब था। तो मैं जब इंजीनियरिंग लास्ट ईयर में था दोस्तों, तब हमने जो प्रोजेक्ट किया था वो प्रोजेक्ट को हमको गोल्ड मेडल मिला दोस्तों। उसके बाद एक अच्छी कंपनी मिल गई जो कॉलेज से ही मैं प्लेसमेंट हुआ था, अच्छा जॉब मिला, अच्छी सैलरी थी। सात आठ साल जॉब करने के बाद 2018 में मैं मेरे लाइफ में और एक टर्निंग पॉइंट आया। मेरे सामने directselling कंपनी का एक कंसेप्ट आया दोस्तों। जब मैं directselling का मैं प्रेजेंटेशन देख रहा था, जब देख रहा था तो स्टेज पे आके लोग बोल रहे थे कि मैं पचास हजार महीने का कमा रहा हूं। तो मैं एक सोच रहा था, मेरे बैक ऑफ द माइंड में चल रहा था मैं तो अस्सी हजार कमा रहा हूं। कोई आके स्टेज पे बोल रहा था कि मैंने कार परचेस की, मैं बोल रहा था कार तो मेरे पास भी है। वो बोल रहे थे मैं स्टेबल हो, हो चुका हूं इस business के माध्यम से। मैं बोला मैंने भी इस मेरे लाइफ में स्टेबिलिटी ऑलरेडी पाई है। तो ऐसा कोई रीजन नहीं मिल रहा था कि directselling इंडस्ट्री को मैं करूं।
और बैक ऑफ द माइंड बहुत सारे रूमर्स भी सुने थे। तो लेके मैं जिन्होंने मुझे इस business को इंट्रोड्यूस किया था, मैंने उनको बोला था कि मुझे इस business में नहीं आना है, नहीं जुड़ना है। बट उसके बाद मैं ऐसे पर्सनालिटी को मिला जिनको सुनने के बाद मैंने डिसाइड कर लिया कि मैं इंडस्ट्री में जा सकता हूं। रीजन ये था दोस्तों, रीजन ये था उनकी ऑनेस्टी, ट्रस्ट, ट्रांसपेरेंसी, उनका कम्युनिकेशन का तरीका और वो जो बात कर रहे थे वो मुझे दिल पे छू रहा था दोस्तों। और ऐसी शख्सियत दूसरी कोई नहीं दोस्तों, डॉक्टर अशोक तोडमल सर। मैं 2018 को सर को जब पहली बार मिला, मिलने के बाद मुझे ऐसा लगता है कि मेरे लाइफ को ट्रांसफॉर्मेशन का जर्नी रियली में वहां से स्टार्ट हुआ। तो 2018 में जब मैं directselling को देख रहा था, मैं sunedge इस प्लेटफॉर्म से आज बात कर रहा हूं, ESESI प्लेटफॉर्म से आज बात कर रहा हूं आप लोगों से। बट sunedge का जब पहली बार मैंने प्लान सुना था तो मैंने ना बोला था, बट सर को मिलने के बाद मैं जब इस इंडस्ट्री को डेप्थ में समझने की कोशिश कर रहा था तो एक चीज मेरे समझ में आई कि भारत में इस इंडस्ट्री को अलग-अलग तरीके से, गलत तरीके से किया जा रहा है। बट यही अगर हम फॉरेन में जाते, यूएस में जाते, यूरोप में जाते, तो इस इंडस्ट्री को एक अच्छी तरीके से एक चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन करके लोग देखते हैं। वहां पे मैंने देखा कि बहुत सारे एजुकेटेड लोग इस इंडस्ट्री को कर रहे हैं। तो मैंने डिसाइड कर लिया, सर का एक विजन था, सर का एक मिशन था कि इंडिया में ऐसा एक विजन, ऐसा एक मिशन हम क्रिएट करते जिसके माध्यम से लोगों को लगे कि directselling इंडस्ट्री एक राइट प्लेटफॉर्म है आपका करियर करने के लिए। और मैं चाहता था कि मैं इस मिशन में जुड़ जाऊं। मैं सर के साथ काम करने के लिए स्टार्ट किया, बट मैं जॉब भी कर रहा था, पार्ट टाइम में इस इंडस्ट्री को स्टार्ट किया, करता गया करता गया, बाद में मुझे इस इंडस्ट्री की डेप्थ पता चली। तो कुछ चीजें मुझे समझ में आई कि जो sunedge का आज का प्लान जो हम बात करते हैं तो ये जनरेशन प्लान है दोस्तों। तो generation plan, binary plan, investment plan, ऐसे अलग-अलग directselling में प्लान होते हैं। बट जनरेशन प्लान ये सबसे सिक्योर्ड प्लान है। उसका रीजन ये है दोस्तों, जब मैं इस इंडस्ट्री के डेप्थ में जा रहा था, समझ के ले रहा था, तो सबसे इंपॉर्टेंट है अगर हम कस्टमर को प्रोडक्ट डायरेक्ट बेच रहे, डायरेक्ट दे रहे, तो हमको उनको वैल्यू भी एक्सचेंज करना जरूरी है। और ये वैल्यू अगर आप एक्सचेंज करना चाहते हो तो प्रोडक्ट का क्वालिटी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बट अगर आप इन्वेस्टमेंट प्लान देखोगे या बाइनरी प्लान देखोगे, यहां पे आपको ये चीज समझ में आएगी कि यहां पे रिस्क ज्यादा है, बिकॉज हम वैल्यू नहीं दे रहे लोगों को। बट जनरेशन प्लान में वैल्यू दे रहे थे तो मुझे लगा कि हम स्टेबिलिटी की ओर जा सकते, हम लोगों को स्टेबिलिटी दे सकते, लोगों को करियर का ऑप्शन दे सकते। यहां पे प्रोडक्ट का जो क्वालिटी है, प्रोडक्ट का जो प्राइसिंग है, वो भी मैटर करता है। तो मैं sunedge में जब ये चीज देख रहा था, sunedge का प्लान अगर आज इंडिया में देखते तो सबसे बेहतरीन प्लान है। प्रोडक्ट की बात करते तो प्रोडक्ट की क्वालिटी अनमैच्ड प्रोडक्ट की क्वालिटी है। प्राइसिंग अगर हम देखते तो मार्केट में ट्रेडिशनल में जो लोग काम कर रहे हैं उनसे भी कॉम्पिटिटिव प्राइस में हम प्रोडक्ट बेच रहे हैं। तो मुझे एक चीज समझ में आई कि यहाँ पे अलग-अलग टाइप के प्रोडक्ट्स है, जहां health में हम काम कर रहे हैं, वेलनेस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, ब्यूटी, पर्सनल केयर के अलग-अलग कैटेगरी में काम कर रहे हैं, और एक हमारा और एक जबरदस्त फील्ड है वो है ऑर्गेनिक प्रोडक्ट का। तो मुझे एक चीज समझ में आई कि हम अलग-अलग वैरायटी ऑफ कैटेगरी में काम कर रहे हैं। वेलनेस इंडस्ट्री का फ्यूचर आगे बहुत बड़ा है, क्योंकि हमको पता है कि health डिटोरेट हो रहा है लोगों का, तो ये फील्ड में जाके इमर्जिंग business होने वाला है। तो ये भी चीज मुझे समझ में आई, तो मैंने डिसाइड कर लिया कि इस इंडस्ट्री के साथ जब मैं मेरे करियर में, मेरे, अ, मैकेनिकल फील्ड के करियर में टॉप पे था, पिक में था, जहां पे मेरा पैकेज 35 लाख के आसपास जा चुका था, तब मैंने डिसाइड कर लिया कि मैं मेरे जॉब को रिजाइन करके directselling इंडस्ट्री को एज अ करियर चूज करता हूं। रीजन यही था कि मैं मेरे लाइफ में स्टेबल हो चुका था, मेरे लाइफ में मेरे फाइनेंशियल स्ट्रगल खत्म हो चुका था। बट और ऐसे मार्केट में बहुत सारे लोग हैं जो आज एजुकेटेड भी है बट अच्छी जॉब नहीं मिल रही है, दस पंद्रह हजार, बीस हजार, पच्चीस हजार के साथ काम कर रहे हैं। कुछ लोग 1 लाख रुपए महीने का कमाने के बाद भी स्ट्रेस में काम कर रहे हैं। तो मैं जब जॉब की सिचुएशन देख रहा था तो 1 लाख रुपए, 2 लाख रुपए कमाने वाले लोग भी आज स्ट्रेस में है दोस्तों। और वो स्ट्रेस का कारण बीपी बढ़ना, शुगर होना, डायबिटीज का आज हम देख रहे हैं, डायबिटीज में हम कहां पे जा रहे हैं, कैंसर जैसी बीमारी आज इंडिया में इतनी फैल रही है। तो मुझे लगता है कि अगर मैं इस इंडस्ट्री में आता हूं, इस इंडस्ट्री का अगर मैं वैल्यू लोगों को प्रोवाइड करता हूं तो लोगों को ये बीमारी ठीक होने के लिए हम मदद कर सकते हैं दोस्तों, हेल्प कर सकते हैं। ये सोच लेके मैं डिसाइड किया कि मैं इस इंडस्ट्री के साथ एज अ करियर काम कर सकता हूं। बट एक फियर था दोस्तों माइंड में। ये फियर ये था कि मैं इंजीनियरिंग किया, उसके बाद अच्छा एमबीए किया, अच्छे मार्क्स आए, मैं मेरे करियर में पीक में था, मैं जहां पे काम कर रहा था वो मेरा पैशन था, वो छोड़ के मैं सेल्स के business में कैसे आऊं। बट दोस्तों कभी-कभी ऐसा समझना पड़ता है, कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर हमको कुछ बड़ी छलांग लगानी है, बड़ी छलांग लगानी है तो हम, हमको वो स्टेप को छोड़ना पड़ेगा। अगर हमको सीढ़ियों को अगर ऊपर चढ़ना है तो नीचे की सीढ़ी को छोड़ के हमको ऊपर जाना पड़ेगा। ये सोच मैंने रखी और मैंने डिसाइड कर लिया कि मैं directselling इंडस्ट्री के साथ करियर लेके काम कर सकता हूं दोस्तों। और आज मुझे बहुत खुशी होती है कि आज जब लोग मिलते हैं, जब लोगों को प्रोडक्ट के रिजल्ट आते हैं, लोग जब बात करते हैं कि मैं फाइनेंशियली फ्रीडम की तरफ जा रहा हूं, मैं फाइनेंशियल इंडिपेंडेंट की तरफ जा रहा हूं, हमारे साथ आज बहुत सारी लेडीज है जो हाउस वाइफ थी, जो अच्छी, अच्छा खासा इनकम कमा रही है। बहुत सारे एजुकेटेड लोग है जहां पे डॉक्टर्स है, गवर्नमेंट सर्वेंट्स है, देन, uh, टीचर्स, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, अलग अलग कैटेगरी के सारे लोग आज sunedge और ESESI के साथ सक्सेसफुल है दोस्तों। और मुझे एक ही लगता है जो सर का मिशन है कि directselling इंडस्ट्री को इंडिया में एक ऐसा ट्रांसपेरेंट वे क्रिएट करना है, ऐसा पाथ क्रिएट करना है जहां पे लोग आके 3 से 5 साल के अंदर अपना करियर सेट कर सकते हैं और उस मिशन को लेके हम चलने वाले दोस्तों। तो सर का जो मिशन है उसके साथ मैं तो जुड़ गया हूं, आप भी हमारे साथ आके जुड़ सकते हो। आज अगर हम बात करते हैं हमारे फैमिली इनकम की दोस्तों, तो आज 6 कार है फैमिली में। इस business से 6 कार, अलग-अलग कार ले सके हम। अगर आज टोटल इनकम की बात करते हैं तो ऑलमोस्ट 9 करोड़ के ऊपर इनकम हुआ है। आज मंथली 20 लाख से ज्यादा अर्न कर रहे पूरे फैमिली में। तो ये हुआ दोस्तों बिकॉज हमने एक डिसीजन लिया था उस टाइम पे, हमने डिसाइड कर लिया था कि इस इंडस्ट्री के साथ करियर कर सकते हैं। और मुझे अभी भी लगता है directselling इंडस्ट्री की इंडिया में जस्ट ये शुरुआत है दोस्तों। आगे जाके अगर हम 2025-26 के बाद देखेंगे, बिकॉज health तो डिटोरेट होते जा रहा है। अगर आपको आप क्या ये health अच्छी रखनी है, आपकी फैमिली की health अच्छी रखनी है, और अगर आप चाहते हो कि आज आप जो कर रहे हो करते करते अगर एक अलग स्ट्रीम डेवलप करना चाहते हो जहां पे आप कुछ फाइनेंशियल सपोर्ट हो सकता है, तो आइए हमारे साथ। बिकॉज इस business में आने के लिए आप, आपको कोई भी फाइनेंशियल इंपैक्ट नहीं है दोस्तों, क्योंकि हम सिर्फ प्रोडक्ट का वैल्यू एक्सचेंज करना चाहते हैं।
तो यहाँ पे कोई रिस्क नहीं है, कोई क्रिटिक्स नहीं है। आप आके हमारे साथ इस business में आ सकते हो और अपना अलग एक फाइनेंशियल स्ट्रीम डेवलप कर सकते हो, करियर भी कर सकते हो। वो आपके ऊपर डिपेंड रहेगा कि आपको करियर के साथ आना है या आपको एक अलग फाइनेंशियल स्ट्रीम डेवलप करना है, आप डिसाइड कर सकते हो। बट मुझे लगता है दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी करियर किया है। और मैं वापस आपको एक बोलता हूं कि मैं बहुत खुशनसीब मानता हूं मेरे खुद को कि मेरे लाइफ में डॉक्टर अशोक तोडमल सर आए, मुझ-, मैं उनको मेरा मेंटोर समझता हूं, क्योंकि उन्होंने जो मेरे लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन लाया, not only in financial, uh, aspect दोस्तों, बट मैं अलग इंसान था, मैं इंट्रोवर्ट था, मैं बात नहीं कर सकता था लोगों के साथ ज्यादा, बट इंडस्ट्री में आने के बाद, सर को मिलने के बाद आज अलग-अलग स्टेज पे जाके बात करता हूं, लोगों को मोटिवेट करने की कोशिश करता हूं। तो मैंने जैसे स्टार्टिंग में आपको बोला था कि मेरी जर्नी बहुत इंस्पिरेशनल तो नहीं है दोस्तों, बट वो इंस्पिरेशनल की तरफ जा रही है। आप भी हमारे साथ आ सकते हो, ESESI sunedge के साथ जुड़ सकते हो और आप भी अपना करियर कर सकते हो। तो हमारे साथ आने के लिए मैं आपको शुभकामनाएं देना चाहता हूं। Thank you very much, wish you health, wealth and happiness.